हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग Excel के अंदर ये नॉर्मल बेसिक्स फार्मूला को लगाना सीखेंगे। तो आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप ये बेसिक्स फार्मूला देख रहे हैं, कुछ यहाँ पे एंट्री देख रहे हैं, इसमें हम लोग sum, count and minimum, maximum and product and average, ये सारा फार्मूला हम लोग लगाना सीखेंगे। एंड ये कैसे लगेगा आपको ये तरह तरह से लगाना सिखाएंगे। जैसे एक तरीका से तो आपको आ जाता है, जैसे ऐसे सेलेक्ट करना है और डिफरेंट तरीका से आप कैसे लगाते हैं। चलिए सबसे बिना टाइम वेस्ट किए हुए यहाँ पे सबसे पहला सम का देखते हैं। तो सम जो होता है ना, इसको जोड़ बोला जाता है, ठीक है, हिसाब बोला जाता है। सम का हिंदी होता है हिसाब। तो हिसाब कैसे करना है, पहले नंबर बात ये बेसिक फार्मूला का रूल समझिए आप। Excel का कोई भी फार्मूला हो, फार्मूला में सबसे पहले आपको बराबर देना है। आप अगर पूरा फार्मूला आपका सही है और आप बराबर का सिंबल नहीं दिए हैं तो आपका वो फार्मूला गलत हो जाएगा। तो सबसे पहले क्या देना है, बराबर। इसके बाद आपका सम का फार्मूला होता है सम ही, और नीचे में हमको यहाँ पे सजेस्ट करते रहता है, जैसे अगर कौन सा फार्मूला आप लिखना चाहते हैं, Excel ऑटोमेटिक आपको सजेस्ट करता है। तो सपोज दैट कि अगर आपको ये फार्मूला लिखना है तो अगर इस पे आप अगर क्लिक कर देते हैं तो देखिए ये क्लिक नहीं होगा, कुछ इस तरह से ये दिख रहा है ना आपको। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे एक कीबोर्ड का उपयोग करना है। कीबोर्ड से आप जैसे ही टैब दबाएंगे ना, टैब, तो ये फार्मूला ऑटोमेटिक, जैसे एस यू हम कर रहे हैं, एस यू लिखें और देखिए यहाँ पे नीचे में एस यू एम पर आ गए, एरो की के साथ आप नीचे आएंगे, सम पे आ गए, और अगर आप इंटर करते हैं तो ये देखिए हैशटैग वैल्यू करके आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे इंटर नहीं करना है, यहाँ पे आपको क्या करना है, फिर से आपको फॉर्मूला लिखिए बराबर और एक इस तरह से सम और एरो की के साथ आप नीचे आ जाइए। मतलब अगर बड़ा फॉर्मूला लिख रहे हैं तो आपको उतना जरूरी नहीं, तो इसको यहाँ पे टैब दबा देना है। जैसे ही आप टैब दबाएंगे तो वो फॉर्मूला सिलेक्टेड हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे दो तरीका से आप जोड़ सकते हैं, या तो जितना दूर को आपको जोड़ना है, जितना एरिया को जोड़ना है, कुछ इस तरह से आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, कुछ इस तरह से सिलेक्ट करके आप इंटर मारेंगे तब भी आपका यहाँ पे जोड़ हो जाएगा, ठीक है। दूसरा तरीका देखिए यहाँ पे फिर से हम फॉर्मूला लगाते हैं, फिर से वही बराबर सम करना है आपको। आप चाहें तो खुद से भी लिख सकते हैं, टैब नहीं देना है तो आप खुद से भी लिख सकते हैं। इसके बाद क्या है कि पहला बार तो हम ऐसे सिलेक्ट किए हैं ना, अब दूसरा तरीका देखिए, जैसे ये पहले देखिए कौन सा रो में है, तो एच वाला में है, एच वाला में है, एच एंड कितना नंबर पे है ये, फोर नंबर पे, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, एच फोर, ठीक है, ये ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो गया। अगर आप नाम नहीं देना चाहते हैं, ठीक है, अगर आप बाई चांस नाम नहीं लिखना चाहते, एच फोर ऐसे गिन के नहीं लिखना चाहते, तो नॉर्मली आप इस पे एक बार क्लिक कर दीजिए, ऑटोमेटिक वो एच फोर दे देगा। अगर एच फोर है, अगर आप यहां से नॉर्मल प्लस का सिंबल दबाते हैं तो जिसको चाहते हैं, जैसे इसको और इसको जोड़ना चाहते हैं, चार चार आठ सौ हो जाएगा ना, तो इसको जोड़ना चाहते हैं, केवल ये दो को जोड़ना चाहते हैं। अगर और एक और को जोड़ना है तो आप फिर और यहाँ पे एक और ऐसे कर दीजिए, तो कुछ इस तरह से रैंडम जोड़ना है। अगर नहीं आपको एक सीधे से सबको जोड़ना है तो पहले रैंडम का देख लीजिए। यहाँ पर आईकेट आपको बंद कर देना है और इंटर कर देना है। तो ये हमारा इसको और इसको तीन गो को जो हमने सेलेक्ट किया है इसको जोड़ के दिया है। अगर मान लीजिए आपको पूरा को जोड़ना है, ठीक है, तो फिर से आपको यहाँ क्या लिखना है, बराबर सम और ब्रैकेट स्टार्ट, और क्या करना है, इस पे एक बार क्लिक कर दीजिए एंड इसके बाद यहाँ पे आपको रेशियो का सिंबल देना है, अनुपात, और इसके बाद यहाँ नीचे ये देखिए पूरा एरिया सेलेक्ट हो गया और आप इंटर कर दीजिए, आपका यहाँ पे पूरा ये सेलेक्ट हो गया। तो आई होप कि आपको ये चीज समझ में आएगा। तो अब यहाँ पे हम अब अगला फॉर्मूला देखते हैं काउंट। तो काउंट का फॉर्मूला क्या है, यहाँ से गिनेगा ये कि टोटल कितना है, एक दो तीन चार पांच, तो ये तो छोटा सा है तो आप गिन लीजिएगा, लेकिन बहुत ज्यादा है तो आप कितना गिनेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखना है बराबर और यहाँ पे आपको काउंट का फॉर्मूला काउंट ही होता है, ठीक है। तो हमने केवल सी ओ यू एन लिखा है, टी वाला नीचे से चाहिए तो आपको टैब दबा दीजिए, वो पूरा फॉर्मूला सिलेक्टेड हो जाएगा। एंड उसके बाद क्या करना है, आपको कुछ इस तरह से यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है, ठीक है। अगर आप सिलेक्ट नहीं करना चाहते तो वही आपको बताया है, रेशियो देना है। रेशियो जैसे ही आप देंगे तो सिलेक्ट हो जाएगा। जैसे हम यहाँ पे रेशियो देते हैं, ठीक है, जैसे कितना है हमारा H four ratio H ten, ठीक है, कुछ इस तरह से पूरा सिलेक्ट हो गया। ब्रैकेट बंद करिए और इंटर दीजिए। तो देख सकते हैं यहां से यहां तक टोटल हमारा कितना कॉलम में एंट्री है, एक दो तीन चार पांच छह सात, तो सात यहाँ पे दे दिया, ठीक है। ये काउंट करने का काम करता है। इसके बाद है मिनिमम। मिनिमम बोलने का मतलब सबसे न्यूनतम, जैसे सबसे इसमें छोटा संख्या कौन है, तो 155 है ना, तो हम लोग तो देख के बता सकते हैं, तो क्योंकि छोटा ही डाटा है। जब आप 12 डेटा पर 500, 1000, 10,000 ऐसे डेटा के आप फिल्टर करना चाहते हैं उस टाइम आपको परेशानी हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको मिनिमम का फॉर्मूला लगाना है। तो यहाँ पे मिनिमम का फॉर्मूला होता है बराबर एम आई एन मिनिमम, ठीक है, एम आई एन, और टैब प्रेस कर दिए, फॉर्मूला सिलेक्टेड हो जाएगा। इसके बाद ये डेटा को ये ऐसे सिलेक्ट करना है तो ऐसे करिए, नहीं तो जो आपको एंट्री करना बताया है नाम से उस तरह से। तो देखिए यहाँ पे सबसे छोटा कौन है हमारा 155। इसी तरह से मैक्सिमम क्या होता है, सबसे अधिकतम, इसमें सबसे बड़ा संख्या कौन है, अधिकतम। तो यहाँ पे हम मैक्सिमम का फॉर्मूला होता है एम ए एक्स, ठीक है, मैक्स, और आपको यहाँ पे टैब प्रेस कर देना और फिर किसी इसी तरह से आपको सिलेक्ट कर लेना है और आपको यहाँ इंटर कर दो। चार सौ पचासी जो सबसे ज्यादा यहाँ पे है, ये हो गया हमारा। प्रोडक्ट क्या होता है कि ये पूरा को गुना करेगा, पूरा को 455 गुने चार सौ बावन गुने दो सौ पंद्रह ऐसे करके गुना करेगा वो। तो हम यहाँ पे दो ही तीन गो को गुना करते हैं क्योंकि जब बड़ा डिजिट आ जाएगा तो वहां पे आपको एरर टाइप का दिखाएगा। जैसे देखिए यहाँ पे पहले हम दो तीन को गुना करके दिखाते हैं आपको। तो यहाँ बराबर लिखिए, प्रोडक्ट लिखिए, तो प्रोडक्ट ऑटोमेटिक हमको नीचे सजेस्ट कर रहा है, लिखने का कोई जरूरत नहीं है। टैब प्रेस कर दीजिए। हम यहाँ पे दो नंबर को गुना कर रहे हैं एंड इसके बाद यहाँ पे आप मल्टीप्लाई एंड ये, ठीक है, ब्रैकेट बंद कर दीजिए, तो इंटर करिए। तो ये दोनों का गुना करके दिखा दिया, ठीक है, ये दोनों का गुना करके दिखा दिया। अगर आप ऐसा नहीं चाहते हैं, अगर आप यहाँ पे चाहते क्या है कि पूरा गुना हो हमारा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, और इसको एच टेन कर दीजिए, ये हमारा एच टेन, ये पूरा को गुना करेगा, इससे इसको जो उसका प्रोडक्ट आएगा उसको इससे गुना करेगा, बहुत सारा गुना होगा। देखिए यहाँ पे तो कुछ इस तरह से यहाँ पे आपको नंबर दिखाएगा, तो ये नंबर गलत नहीं है, ये नंबर सही है, लेकिन इतना ना ज्यादा ये नंबर हो गया है इसलिए ये कुछ इस तरह से दिखा रहा है। आप इसका सेल का जैसे साइज बढ़ाएंगे ना यहाँ पे कुछ इस तरह से, तो ये नंबर आपको दिखाएगा। यहाँ पे आप इसको नंबर सेलेक्ट कर दीजिए, जिससे यहाँ पे जनरल टाइप जो है यहाँ पे आप इसको नंबर सेलेक्ट कर दीजिए। आपको यहाँ पे ये देखिए नंबर है, ये देखिए इसका गुना करके आपको इतना आया है, ठीक है। तो इस तरह से इसको निकालना है। एवरेज क्या होता है, इसका एक औसत मान क्या है, औसत मान इसका मिडिल नंबर क्या है। तो एवरेज के लिए क्या करना है आपको, फिर वही लिखना बराबर ए भी, जैसे ही लिखेंगे आपको एवरेज भी नीचे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। पूरा लिखने का कोई जरूरत नहीं है आपको। एंड इसके बाद यहाँ से आपको टैब प्रेस करना है और कुछ इस तरह से ये पूरा डेटा को सिलेक्ट कर लेना और ब्रैकेट बंद एंड ये आपका इंटर। ये देखिए सबसे एवरेज क्या हो गया, इसका क्या निकला औसत 775 जो है इसका कॉमन नंबर है, जो दोनों के आसपास में ये मिलता है एवरेज। तो इस तरह से ये बेसिक्स फार्मूला का हम लोग उपयोग Excel में करते हैं। और भी आने वाले वीडियोज हमको Excel के ऊपर ही।